इस वीडियो में मैं चार टॉपिक कवर करूंगा। पहला डिज़ाइन, उसके बाद परफॉर्मेंस, नए फीचर्स क्या ऐड हैं और एआई के फीचर्स में। तो इन चारों को मैं कवर करने वाला हूं। सबसे पहले बता दूं डिज़ाइन के बारे में। मी आई यूजर इंटरफेस एक विजुअल ओवरहाल से लैस है, जो कि कंपनी के आइकॉन और ओवर ऑल यूआई में बदलाव किया गया है। आइकॉन का बड़ा है और उनका जो साइज है कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा नए विजिट फॉर्मेट और होम स्क्रीन फोल्डर भी कोई यूजर्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमाइजेशन भी Share करते हैं, कर सकते हैं। मैं अगर परफॉर्मेंस की बात करूं इसमें, तो लॉन्च के दौरान परफॉर्मेंस को लेकर काफ़ी कुछ कहा, जैसे सॉफ्टवेयर को लाइट बनाने के लिए कंपनी का काफ़ी काम किया है। android 13 पर बेस्ड miui 14 के नए मी आई यू मतलब मी यू फोटान जो कहा गया है कि ना कि इंजन से लैस है, मतलब एक फोटान इंजन लैस है जो कि एंड्रॉयड कर्नेल पर काम करता है। ये थर्ड पार्टी डेवलपर्स के आसान और ज़्यादा पावरफुल एफिशिएंट ऐप पे बनाते हैं, जो कि बनाने देते हैं। इसे सिस्टम मेमोरी फुटप्रिंट्स काफ़ी कम हुए हैं। सिर्फ 8 एप्लीकेशंस ही जिन्हें अनइंस्टॉल नहीं किया जा सकता है। जैसे Xiaomi का ये भी दावा करती है कि इसमें सिस्टम फ्लो का 60% तक एक इसमें सुधार किया गया है। सिर्फ सिस्टम ऐप्स ही नहीं बल्कि थर्ड पार्टी ऐप्स को भी बेहतर परफॉर्मेंस की एफिशिएंसी देती है। लेकिन अगर मैं बात करूं नए फीचर्स की कि 14 में क्या सबसे बड़ी खासियत है, इसका छोटा साइज है। फर्मवेयर का साइज सिर्फ thirteen point zero नौ जी बी का है, जो कि मी यू आई को पुराने वर्जन के मुकाबले बहुत कम है। कंपनी ने ऐप जो क्लीनिंग फीचर्स दिया गया है, जो कि लो फ्रीक्वेंसी वाले ऐप्स को कंफ्रेस करेगा और डुप्लीकेट फाइल को सिर्फ एक कॉपी सेव करके सॉफ्टवेयर के नए नोटिफिकेशंस मैनेजमेंट में लैस हैं, जो कि यूजर्स अब एक स्वाइप के रेजिडेंट नोटिफिकेशन को बंद कर पाएंगे और नए इस इंस्टॉल ऐप्स को नोटिफिकेशन ऑथराइजेशन की ज़रूरत पड़ेगी। वहीं प्राइवेसी बेहतर होगी और क्योंकि क्लाउड जो यूज़र डेटा स्टोर नहीं होगा और सभी एक्शंस भी डिवाइस पर ही काम करेगी। जो फीचर्स बता दूं मैं आपको, नेक्स्ट पॉइंट है मी यू आई के जो 14 के नई ए आई फीचर शामिल है। यू आई के अब इमेज से टेक्स्ट निकाल सकता है। यूजर से आस, इसे आसानी से पहचानने के लिए गैलरी इमेज पर टेक्स्ट को और प्रेस और होल्ड करके रख सकते हैं। ये 8 लैंग्वेज को सपोर्ट करती है। वीडियो कॉन्फ्रेंस के लिए लाइव कैप्शनिंग फीचर्स भी दिए गए हैं। और Xiaomi ने मी ए आई वॉइस असिस्टेंस में काफ़ी बदलाव किए हैं। इसका इस्तेमाल आपको डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करने पर, ट्रांसलेट करने पर और स्पैम कॉल्स को फिल्टर करने के लिए कर सकते हैं। और ये वॉइस कमांड के ज़रिए मुश्किल डेली टास्क को आसानी से कर सकती है। तो ये सारे 4 पॉइंट मैंने कवर किए हैं जो कि इसमें अपडेट दिया है। हालांकि मेरे हिसाब से ये जो और 13 से और ये 14 का एक विजुअल ओवर हॉल ये सारा कुछ मैच नहीं कर रहा। थोड़ा बहुत फीचर जैसे कि बताया गया है कि इसमें आप बोल कर डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हैं, तो इस सब की थोड़ा सा एडवांस चीज़ें अपडेट की गई है। फ़िलहाल के लिए ये सारी चीज़ें ऐसी ही है। मैं कहता हूँ अगर वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ आप इसको दोस्तों में Share करिए और लोगों में जानकारी के लिए Share करिए। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।